गुड मॉर्निंग एवरीवन देखिए, आज का मेरा प्रेजेंट वेट है फिफ्टी फाइव सिक्स हंड्रेड मैंने weight lose challenge करके शुरू किया था जनवरी सेकेंड को। आज है आठ तारीख मतलब छः दिन में मेरा वेट लूज़ हुआ है सेवन फिफ्टी ग्राम। थोड़ा स्लो ही है, थोड़ा कम ही अभी वेट लूज़ हो रहा है मेरा, क्योंकि मुझे लगता है ठंडी भी है इसकी वजह से लगता है, क्योंकि मैं पहला वेट लूज़ करती थी पहला वेट लूज़ जर्नी में ट्वेंटी वन किलो मैंने कम की थी सेकेंड वेट लॉस जर्नी में मैं इलेवन के जी कम की थी, तभी वगैरह थोड़ा अच्छा मेरा वेट डेली डेली कम होता था तो अभी मेरा थोड़ा ही सौ ग्राम, दो सौ ग्राम इतना ही कम हो रहा है तो मुझे लगता है ठंडी है ना, ठंडी में तो थोड़ा वेट कम ही कम होते करके बोलते हैं ना। तो इसकी वजह से लगता है।
फ्रेंड्स मुझे एक दो कमेंट्स आया था, आप कौन सा नमक यूज़ करती हो करके। तो मैं देखिए ये नमक यूज़ करती हूँ रॉक सॉल्ट मोटा नमक बोलते हैं ना हिंदी में, सेंधा नमक, ये नमक यूज़ करती हूँ मैं। तो ये नमक बहुत ही सस्ता है, टेन रुपीज़ में एक बैग मिल जाते हैं, थैली में टेन टेन रुपीज़ में लोकल मार्केट में सेल करते हैं तो उधर से लेके आके मैं डब्बा भर के रख देती हूँ तो यही नमक यूज़ करती हूँ। तो देखिए, और वही नमक को पानी डाल के मैं थोड़ा पानी बना के भी रख देती हूँ कभी कभार इजी हो सलाद में वगैरह डालने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग को मैंने दिखा दिया कौन सा नमक मैंने यूज़ करती हूँ और मैं कोकोनट ऑयल यूज़ करती हूँ। तो पहले तो रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करती थी, आजकल मैं कोकोनट और रिफाइंड ऑयल लाना बंद कर दिया घर पे, आजकल मैं कोकोनट ऑयल ही यूज़ करती हूँ। वो भी मैं आप लोग को पहले ही दिखा चुकी हूँ कोकोनट ऑयल कौन सा मैं लाती हूँ करके। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग को मैंने शेयर, आप लोग से मैंने शेयर कर दिया कौन सा नमक मैं खाती हूँ करके। एकदम सस्ता है ये, आप भी मिलेगा तो आपका लोकल मार्केट में ये यही नमक यूज़ कीजिए आप।
Hello everyone, welcome back to Trescilla's kitchen. Friends देखिए, मैं जा रही हूँ सुबह सुबह वॉकिंग के लिए सिक्स ओ क्लॉक। तो मेरे सहेली ने रात को ये मैसेज डाली थी, तो आप जाने का रहेगा तो बता देना, मैं भी आएगी घर के, क्योंकि संडे था तो उनको वो थोड़ा फ्री थी, उसके लिए आ गई साथ में। तो मैं भी चले गई, दोनों साथ में चले गए। छः बजे गए तो, तो साढ़े चार साढ़े सात बजे तक आ गए हम लोग। तो देखिए अभी जा रहे। तो एक कमेंट मुझे ऐसा भी आया था, वॉकिंग करेगा तो वेट लूज़ होएगा क्या, मुझे मैं एक्सरसाइज नहीं कर पा रही हूँ करके। चलेगा, आप वॉकिंग कीजिए, वॉकिंग करके हेल्दी पोर्शन कंट्रोल में खाना खाइए, हो जाएगा। बहुत ही जन किया भी है ऐसा वॉकिंग, ओनली वॉकिंग करके। सब लोग एक्सरसाइज नहीं कर पाते, तो वॉकिंग करके भी वेट लूज़ किया हुआ बहुत ही जन है। तो बट मैं पहला मैंने वेट लूज़ की थी ना, तभी मैं अच्छा खासा सुबह शाम मैं एक्सरसाइज ही करती थी। देखिए फ्रेंड्स, जाने के टाइम कितना अंधेरा था, आने के टाइम तो सेवन थर्टी हुआ था, तो हम लोग को नारियल पानी वाला भी मिल गया, तो नारियल पानी पी के आ गए हम लोग। तो आप लोग भी ऐसा चांस मिलेगा तो ना सुबह का टाइम नारियल पानी पी लीजिए, अच्छा। वॉकिंग से आ गए तो मैं फैट कटर ड्रिंक नहीं पी हूँ आज, क्योंकि नारियल पानी पी के आई थी ना इसके लिए। और सुबह का गर्म पानी पीने के लिए भी थोड़ा टाइम था, तो तुरंत मैंने नहीं पानी पी हूँ। तो तब तक मैं इधर मसाला भून के ले रही हूँ। देखिए ड्राई रोस्ट कर रही हूँ मसाला। चिकन के लिए मैं मसाला रोस्ट कर रही थी। इसमें नारियल है मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी और गरम मसाला, जीरा, ये सब हम लोग का रेगुलर मसाला डाल के मैं थोड़ा रोस्ट करके लिया। तो चिकन के लिए मसाला पीस के लिया बाद में मैंने। तो देखिए इधर मैं नीरू डोसा का बैटर आप लोग को दिखा रही हूँ। तो मैं वॉकिंग से आने के बाद में नीरू डोसा के लिए चावल भी पीस के लिया। तो इधर मैं चिकन दिखा रही थी, मैंने पौने किलो चिकन मंगाई थी। तो मुझे दोपहर को फ्राइड राइस बनाना बनाना था। तो इसके लिए नरम वाला पीस मैंने निकाल दिया अलग से और हड्डी वाला रहता है ना, उसका मैंने ग्रेवी बना रही हूँ, बटेटा वगैरह सब डाल के। तो इसमें तेल नहीं यूज़ की हूँ मैं, डायरेक्ट चिकन को पोटैटो हरी मिर्ची, ऑनियन और टोमेटो डाल के मैंने पकाने के लिए रखी थी। वो पकने के बाद मसाला रोस्ट किए थी ना नारियल का, वो उसमें डाल के अच्छे से मैंने ग्रेवी को बॉईल करके लिया। तो देखिए अभी चिकन ग्रेवी बन के तैयार हो गया। अच्छा ग्रेवी टेस्टी बनता है। तो नारियल तो डाला है ना, तो इसमें उसमें तो तेल तो छुटता ही है। उसके बाद मैं इधर देखिए नीरू डोसा डाल रही हूँ। इसके बीच में मैं गर्म पानी पी ली थी। चिकन को दूसरा गैस में रख दिया। उसके बाद देखिए बड़ा गैस में मैं अभी डोसा बना रही हूँ, नीरू डोसा। तो ये नीरू डोसा का बैटर में ओनली चावल और नमक डाली हूँ, दूसरा कुछ भी नहीं है। चावल पीसी हूँ, उसमें थोड़ा नमक डाली हूँ, उतना ही है। आप चाहे तो पका हुआ चावल रहता है ना, वो भी आप पीसने के टाइम ऐड कर सकते हो, थोड़ा सॉफ्ट बनने के लिए। ऐसे तो मेरा तो सॉफ्ट ही बनता है, तो आप लोग को चाहिए तो, तो पका हुआ चावल थोड़ा ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, नहीं तो स्टिकी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छा सॉफ्ट सा नीरू डोसा बन के तैयार हो रहे हैं। फ्रेंड्स आप लोग को पता ही रहेंगे, आप लोग भी बनाते रहेंगे घर पे नीरू डोसा, तो क्योंकि आजकल सब लोग सब बनाते ही है। फ्रेंड्स आपका वेट लॉस जर्नी में आपको हेल्दी नीरू डोसा खाना रहेगा ना, तो आप क्या करने का, चावल पीसने के टाइम ना कुकम्बर रहते हैं ना, कुकम्बर काकड़ी, काकड़ी को काट के ना उसमें चावल पीसने के टाइम चावल के साथ ही पीस लेने का, तो उसका डोसा बनाने का, नीरू डोसा बनाने का। बट चावल तो अच्छे से नाइस ग्राइंड करने का, तो ही अच्छे से ऐसा सॉफ्ट सा डोसा बनेगा, दरदरा नहीं पीसने का, अच्छे से नाइस पीसना पड़ेगा। तो कुकम्बर डाल के एक बार ककड़ी डाल के आप पीस के भी नीरू डोसा बना के देखिए, अच्छा टेस्टी हेल्दी नीरू डोसा बन के तैयार होते हैं। आपका वेट लॉस जर्नी में तो खाने में और भी अच्छा अलग अच्छा है वो। तो मैं तो ट्राई की हूँ, मैं बहुत बार बना चुकी हूँ, तो कभी और एक बार बनाएगी तो मैं आप लोग से शेयर करूँगी। देखिए मैं दो नीरू डोसा चिकन करी के साथ खाई हूँ और ब्लैक कॉफ़ी ली थी। तो फ्रेंड्स आज सुबह मैं चिकन करी बनाई थी, मेरे हस्बैंड का सुबह का ड्यूटी था, नहीं तो दोपहर को खाना खा के जाते वो। आज सैटरडे संडे वगैरह उनका सुबह का ड्यूटी रहता तो वो ब्रेकफास्ट का ब्रेकफास्ट ही करते और दूसरा लंच के लिए नहीं रुकते, तो इसके लिए मैंने चिकन करी सुबह ही बनाई थी। देखिए नरम वाला चिकन मैंने निकाल के रखी थी ना बिना हड्डी का, वो मैं अभी फ्राई कर रही हूँ क्योंकि फ्राइड राइस बनाने के लिए। इधर देखिए फ्राई चावल भी मैंने पका के रख दिया था। इधर देखिए स्प्रिंग ऑनियन वो भी कट करके मैंने रख दिया था। विनेगर मैं सब चीज़ आप लोग को दिखा रही हूँ क्या क्या यूज़ कर रही हूँ। और सोया सॉस दो हंडा ली हूँ और ये स्वेजॉन सॉस है। ग्रीन चिली सॉस मैं नहीं लाती हूँ बाहर का, तो मैं ग्रीन चिली सॉस के बदले में क्या करती हूँ, ग्रीन चिली लेती हूँ, उसमें विनेगर डालती हूँ और थोड़ा सा नमक डाल के अच्छे से पीस के ले लेती हूँ। वही मैं ग्रीन चिली सॉस का टाइप में यूज़ कर लेती हूँ। देखिए थोड़ा एक स्पून उतना मैंने ऑयल डाली थी, उसके बाद मैंने लहसुन डाल दिया और ऑनियन भी डाल के अच्छे से फ्राई कर रही हूँ अभी। एक साइड में मैं अंडा फ्राई करने के लिए रख रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आपके पास चिली सॉस नहीं रहेगा तो ऐसे भी आप कभी कभार बना के देखिए अच्छा अच्छा टेस्टी लगता है क्योंकि विनेगर भी डाला है, नमक भी और तिक्का भी है, सब अच्छा लगता है। तो सॉस का जैसे आपको टेस्ट मिलेगा, उससे भी अच्छा मिलेगा। कांदा और लहसुन फ्राई हुआ था तो मैंने सोया सॉस डाल दिया, थोड़ा चिल्ली सॉस डाल दिया और मैंने बनाई थी वो डाल दिया। उसके बाद मैं शेज़वान सॉस डाल दिया, थोड़ा नमक भी डाली थी, थोड़ा ही डाली थी क्योंकि चिकन में भी ऑलरेडी मैं नमक डाल के मैंने उसको फ्राई करके ली थी। तो उसके बाद अंडा फ्राई की थी, वो भी टुकड़ा करके डाल दिया। उसके बाद ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ। अभी थोड़ा ऊपर से विनेगर डालेगी, अच्छे से मिक्स करके उसमें थोड़ा मैंने स्प्रिंग ऑनियन भी डाली थी। थोड़ा मैंने चिकन निकाल के रख दिया क्योंकि मैं शाम को फ्राइड राइस नहीं खाने वाली हूँ डिनर पे तो ओनली मैं लंच पे खाने वाली हूँ। अभी देखिए मैं स्प्रिंग ऑनियन भी डाल दिया उसमें और भी थोड़ा। तो वो चिकन मैंने रखी हो ना, वो मैं शाम को मैं उसमें सलाद बना के खाएगी, वेजिटेबल सलाद बना के, चिकन सलाद बना के मैं खाएगी, वेजिटेबल वगैरह डाल के, इसके लिए मैं रखी हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इधर मेरा portion control chicken fried rice थाली मैं आप लोग आप लोग से शेयर कर रही हूँ। तो अच्छा टेस्टी बनते हो। देखिए कौन भी डाली हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स, इसके साथ थोड़ा सा सलाद ली हूँ मैं खाने के लिए। तो इतना ही खाई हूँ, इससे ज़्यादा नहीं खाई हूँ। आप
आप भी आपका वेट लॉस जर्नी में ऐसे घर पे बना के खाइए। तो उसके बाद देखिए मैं चार बजे ब्लैक कॉफ़ी पी हूँ, उसके साथ मैं कुछ नहीं खाई थी। उसके बाद देखिए मैं वन आवर एक्सरसाइज की थी, उसके बाद नहा धो के आ गई। बाद में मैं अभी इधर चिकन सलाद बनाने के लिए तैयार कर रही हूँ। तो फ्राइंग पैन में आधा स्पून आधा टी स्पून उतना मैंने घी डाली थी। उसमें मैं देखिए अभी फूल गोभी डाल दिया। तो फूल गोभी और कैप्सिकम को कैप्सिकम डाल के मैं थोड़ा सा उसको पका के लेगी, क्योंकि थोड़ा हार्ड रहता है ना फूल गोभी, ऐसा कच्चा नहीं खा सकती हूँ ना। तो देखिए मक्का भी निकाल रही हूँ, कॉर्न भी थोड़ा निकाल, पका पका के रखी थी तो कल वही थोड़ा मैं निकालेगी उसमें डालने के लिए सलाद में। इसमें थोड़ा नमक भी ऐड कर दिया वेजिटेबल में। देखिए बाद में सब वेजिटेबल्स डाल दिया मैंने। इसमें था टोमेटो, काकड़ी, कैप्सिकम, फूल गोभी और थोड़ा मक्का, कॉर्न, और ऊपर से मैंने वो चिकन निकाल के रखी थी वो भी डाल दिया। उसके बाद मैंने स्प्रिंग ऑनियन डाल के, नींबू डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। तो इसमें कुछ भी मसाला नहीं पड़ा है क्योंकि दोपहर को सब कुछ मसाला डाला हुआ ही है चिकन में, तो इसके लिए इसमें मैं कुछ भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाली हूँ। देखिए इतना बाजी बच बच गया है, वो कल दोपहर को मैं यूज़ करेगी। तो देखिए मेरा हेल्दी डिनर तैयार हो गया, chicken salad, chicken vegetable salad बोल सकते हैं आप। तो
फ्रेंड्स अभी ठंडी है तो ठंडी में तो थोड़ा वेट लूज़ होना कम कम ही वेट लूज़ होते हैं, इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, वो सबके साथ होता ही है। तो आप आपका काम करते रहिए, वॉकिंग, हेल्दी खाना खाना, ये सब करते रहिए, आपका वेट लूज़ होना शुरू होएगा। घर में ऐसा हेल्दी हेल्दी खाना बना के खाइए, घर में बना के खाइए, बाहर से मत मंगाइए तो वो अनहेल्दी हो जाते हैं। तो इसके लिए तो फ्रेंड्स इसके बाद डिनर के बाद वन आवर छोड़ के मैं गर्म पानी पी ली थी। उसके बाद देखिए ये मेरा लास्ट आज का लास्ट फैट कटर ड्रिंक है तेज पत्ता वाला। तो दो तीन तेज पत्ता डाल के मैंने पानी में उबाल के एक गिलास पी रही हूँ।
आज मैं डिटॉक्स वाटर पी हूँ ना मैं वेजिटेबल जूस बना के पी हूँ। मैं सोच रही थी कैरेट जूस बना के पिएगी करके, बट कल भी मैं बीटरूट जूस बनाई थी, तभी उसमें कैरेट भी, कुकम्बर भी, टोमेटो सब मैंने यूज़ की थी। तो हफ़्ते में दो तीन बार पिएगा तो इनफ है। कभी जूस पीते तभी डिटॉक्स वाटर पीने का ज़रूरत नहीं, बट आज मैं कुछ भी नहीं पी हूँ, ओनली फैट कटर ड्रिंक पी हूँ।